नमस्कार साथियों, आज हम बात करने वाले हैं यूपी पुलिस radio operator के exam date के बारे में। क्योंकि दोस्तों आज 22 मार्च हो चुकी है, यानी कि 22 मार्च को इस फॉर्म, इस भर्ती का जो फीस को पेमेंट करने की लास्ट डेट थी, यानी कि आज पूरा एक साल कंप्लीट हो चुका है इस भर्ती को आए हुए। लेकिन दोस्तों अभी तक ना तो भर्ती बोर्ड की तरफ से कोई exam date ऑफिशियली पता चली है और ना ही कोई नोटिस वगैरह देखने को मिला है आपको। क्योंकि दोस्तों हम लोगों ने 15 मार्च को ट्विटर कैंपेन भी किया था, लेकिन दोस्तों उसके, क्योंकि दोस्तों उसमें काफ़ी सारे ट्वीट हो नहीं पाए, यानी कि मामला ट्रेंडिंग में नहीं गया और ट्रेंडिंग में नहीं गया, इसी का रिजल्ट ये है कि अभी तक भर्ती बोर्ड ने उस पर कोई भी ऑफिशियल जवाब नहीं दिया है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं हम लोगों की यूनिटी में भी कमी है। चलो कोई नहीं, हम देखते हैं कि आपकी exam date क्या हो सकती है। इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ। और दोस्तों आप बिल्कुल भी डिमोटिवेट फील मत करिए, आप बस प्रिपरेशन में लगे रहिए, क्योंकि दोस्तों आपका एग्ज़ाम इसी 2023 में ही होगा और 2024 में आपको ज्वाइनिंग मिलने वाली है। ये बस अपना अपना ये माइंड में रखिए कि 2024 में हमको head radio operator की या फिर assistant radio operator की जॉब मिलने वाली है। बिल्कुल निश्चिंत रहिए इस चीज़ के बारे में। और अब मैं बताने वाला हूँ आपको, थोड़ी और जानकारी देता हूँ, दे देता हूँ। तो दोस्तों अगर हम बात करें आपके head radio operator की, तो दोस्तों head radio operator में 936 पद थे, उनके लिए छिहत्तर हज़ार पाँच सौ सोलह फॉर्म भरे गए थे। और assistant radio operator की बात करें तो इसमें तीन लाख अठासी हज़ार नौ सौ इकहत्तर फॉर्म भरे गए थे। दोस्तों ये मिसप्रिंट हो गया है, तीन लाख अठासी हज़ार नौ सौ इकहत्तर फॉर्म भरे गए थे आपके assistant radio operator में। और अगर हम बात करें वर्कशॉप स्टाफ की, तो दोस्तों वर्कशॉप स्टाफ में तिहत्तर हज़ार छः सौ चौदह फॉर्म भरे गए थे वर्कशॉप स्टाफ के लिए। दोस्तों ये तो रही आपके वैकेंसी और ये फॉर्म कितने भरे गए उसके बारे में। दोस्तों यहाँ से देखकर आप बिल्कुल भी डिमोटिवेट फील मत करिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत ही कम फॉर्म भरे गए हैं। यानी कि अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं तो दोस्तों आपकी एक सीट पक्की हो जाएगी इसमें। क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो कि अभी किसी अन्य तैयारी में लगे हुए हैं, जैसे कि आपका एसएससी हो गया, या फिर एक तो सबसे बड़ी वैकेंसी आपकी रेलवे की ग्रुप डी होगी। अगर ग्रुप डी में जिसका सिलेक्शन हो गया है ना, तो दोस्तों उसका तो अभी बिल्कुल भी तैयारी नहीं हो पा रही है, क्योंकि दोस्तों उसका अभी डीवी मेडिकल और यही पैनल वगैरह चल रहे हैं। दोस्त दोस्तों मैं आपको भी खुशखबरी एक बता दूं कि ग्रुप डी में हमारा भी हो गया है। तो दोस्तों उसके लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद की। अब चलते हैं नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और आपको exam date के बारे में कंफर्म इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपकी जो एक्सपेक्टेड exam date रहने वाली है वो दोस्तों आपकी जून से जुलाई के बीच में आपका पेपर 100% कंप्लीट करा लिया जाएगा, यानी कि आपका जून से जुलाई के बीच में पेपर होने वाला है।
और अभी हम मान के चलें आपके पास कितने दिन बचे हुए हैं, तो दोस्तों आठ दिन तो इस महीने में बचे हुए हैं, और दोस्तों तीस दिन और तीस दिन, यानी कि सिक्सटी एट के करीब आपके पास दिन बचे हुए हैं। अगर आपका पेपर जून में होता है तो आपके पास सिक्सटी एट दिन है, अगर जून के मिड में होता है तो वो दोस्तों भाई आपके पंद्रह दिन और बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों ये तो रहे आपके पास लगभग सत्तर दिन के करीब हैं, अगर हम मोटा मोटा जोड़ के चलें तो दोस्तों सत्तर दिन में आपको तैयारी तो आपकी लगभग कंप्लीट हो चुकी होगी, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों प्रैक्टिस से ही आप परीक्षा में वही क्वेश्चन कर पाएंगे जो कि आपने अच्छे से प्रैक्टिस किया होगा। क्योंकि दोस्तों वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, आपके पास दो सौ क्वेश्चन होंगे। तो दोस्तों और आप दोस्तों बात करते हैं कि आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि आपके सिलेबस में टोटल चार पार्ट हैं, यानी कि आपका एक हो गया मैथ का, एक रीजनिंग का, एक जी के जी एस का, और दोस्तों चौथा हो गया आपका हिंदी का। तो दोस्तों आपको डेली हर सब्जेक्ट के लगभग चालीस या पचास पचास, क्योंकि दोस्तों आपके परीक्षा में पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे हर सब्जेक्ट से, तो दोस्तों हर सब्जेक्ट के डेली आपको पचास पचास क्वेश्चन लगाने हैं, जिससे कि परीक्षा में किसी भी टाइप का क्वेश्चन बने तो आपसे ईजिली बन जाए। अब दोस्तों बात करें अगर साइंस की, तो दोस्तों साइंस के लिए डेली मैं प्रैक्टिस सेट चलाता हूँ, उसको आप डेली लगा सकते हैं। अगर आप, क्योंकि दोस्तों हमारे जो वीडियो होता है पंद्रह से बीस मिनट का होता है, पंद्रह से बीस मिनट में हम डेली बीस क्वेश्चन कराते हैं आपको साइंस के, और जिसमें कि सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाते हैं बीस क्वेश्चन के। तो दोस्तों बीस मिनट अगर हम आप हमको डेली देते हैं और उसके बाद जो भी क्वेश्चन आपसे नहीं बना या हमसे समझ में नहीं आया तो उसको आप बुक से या फिर नेट से देख सकते हैं। और दो, दोस्तों यही एक तरीका होता है तैयारी को इफेक्टिव बनाने का, यानी कि जब आप खुद से करेंगे तो आपको माइंड में ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। और वो दोस्तों दोस्तों वो क्वेश्चन आपसे दोबारा गलत नहीं होगा अगर आपने जो खुद जो क्वेश्चन खुद से लगाया है, इधर उधर देख दाख के भले ही लगाया हो, लेकिन दोस्तों खुद से लगाया हो, खुद का दिमाग उसमें लगाया हो आपने। तो दोस्तों यही एक तैयारी का अच्छा तरीका होता है। तो दोस्तों आप अगर साइंस में हमको बीस मिनट डेली देते हैं और बीस मिनट आप बुक से या फिर कहीं भी देखते हैं, तो दोस्तों भैया आप चालीस से पचास मिनट डेली साइंस में दीजिए, इसमें आपकी साइंस बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। आप पच्चीस में से पच्चीस क्वेश्चन करके आएंगे, ये हमारा दावा है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम आपका थोड़ा सिलेबस दिखा के थोड़ा आपको अच्छे समझा। तो दोस्तों ये है आपका सिलेबस, जिसमें कि आपका चार पार्ट में डिवाइड है, सामान्य हिंदी, विज्ञान सामान्य ज्ञान, मैथ और रीजनिंग। दोस्तों इसमें से आपके हंड्रेड हंड्रेड करके टोटल चार सौ नंबर का पेपर होने वाला है, जो कि ढाई घंटे में होगा। और दोस्तों अगर आप डेली प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं तो कोशिश ये करिए कि आप दो घंटे में अपना पूरा पेपर फिनिश करिए। और दोस्तों ये कोई बड़ी बात भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों एक बीस मिनट में दो सौ क्वेश्चन किए जा सकते हैं, मतलब ये पॉसिबल है। आप ऐसा मत समझिए कि ये क्वेश्चन नहीं हो पाएंगे, क्योंकि दोस्तों आपको इस पर सामान्य ज्ञान में तो कुछ सोचना ही नहीं होता है। सामान्य ज्ञान में पच्चीस क्वेश्चन आपको दस मिनट के अंदर करने ही करने हैं, क्योंकि दोस्तों ये ईजिली हो भी जाएंगे। दोस्तों सामान्य हिंदी में भी आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, भाई पैराग्राफ पढ़ने और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होती है, उसमें आपको थोड़ा समय लगेगा। तो दोस्तों ये था आपका पूरा सिलेबस जो कि मैंने बता रखा है। दोस्तों अभी आप जब तक exam date नहीं आ, आ जाती है, मैंने तो आपको बता ही दिया कि आपका जून से जुलाई के बीच में आपका पेपर हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा। अब तब तक आप जल्दी से मतलब जितना हो सके प्रैक्टिस करिए क्वेश्चन वाइज, मतलब आप डेली पचास क्वेश्चन हिंदी के लगाइए और विज्ञान के भी लगाइए। विज्ञान के आप बीस ले सकते हैं और सामान्य ज्ञान के भी बीस ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बीस क्वेश्चन तो मैं विज्ञान के करा ही रहा हूँ, आपको इसमें सिर्फ सामान्य ज्ञान के बीस क्वेश्चन लगाने हैं डेली। और मैथ के आप डेली पचास क्वेश्चन लगाइए और रीजनिंग के पचास क्वेश्चन। दोस्तों ये आप कहीं बुक से भी लगा सकते हैं या फिर यूट्यूब पर भी काफ़ी ऐसे टीचर हैं जो कि डेली लाइव आते हैं अपने एक सब्जेक्ट को लेकर, जिसमें से आपके डेली क्वेश्चन आप उनके भी ला सकते हैं, क्योंकि दोस्तों उसमें भी आपके कॉन्सेप्ट काफ़ी क्लियर होते चले जाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करिए और दोस्तों हमारी डेली की साइंस की वीडियो आप देखते रहिए। धन्यवाद।